हमारा देश अपने आप में बेहद अनोखा है। यहाँ की अनोखी बातें हर किसी को अपनी ओर आकर्षित करती हैं। आज हम आपको एक ऐसे ही अनोखे किस्से से रूबरू कराने जा रहे हैं। दरअसल दोस्तों, क्या आपको पता है कि भारत में एक छोटा सा अफ्रीका है जो गुजरात में बसा हुआ है और इसे सिद्दी के नाम से भी पुकारा जाता है तथा यह जनजाति गिर के जंगलों में बसे हुए हैं और वहाँ का गांव Jambur के नाम से प्रसिद्ध है। इस जनजाति का मूल रूप से अफ्रीका के Bantu smuday से जुड़े होने के कारण इतिहासकारों का मानना है कि यह भारत में करीब 750 साल पहले आए थे। इन्हें पुर्तगालियों ने गुलाम बनाकर भारत लाया था। दूसरी ओर कुछ लोगों का यह भी कहना है कि जूनागढ़ के तत्कालीन नवाब एक बार अफ्रीका गए थे, तब उन्होंने वहां एक अफ्रीकी महिला से निकाह कर लिया था और जब वो भारत आई तो वे अपने साथ करीब 100 गुलामों को भी भारत लाई थी। उसी से इस समुदाय का धीरे धीरे विकास हुआ। दोस्तों, गुजरात के साथ साथ यह जनजाति कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र में भी पाए जाते हैं। भारत में इनकी कुल जनसंख्या करीब 50,000 है। तो दोस्तों, आपको ये Fact कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा साथ ही हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करें।